नमस्कार, मैं शेफाली कुक्कड़ fighter समाचार में आपका स्वागत करती हूं। इस वक्त का जो समाचार आ रहा है वो है पंजाब के डीएसपी विक्रम बराड़ का, जो गैंगस्टरों के लिए खौफ बने हुए हैं। नाभा जेल से फरार होने के बाद चर्चा में आने वाले कुख्यात गैंगस्टर vicky गौंडर का एक साल पहले बराड़ व उनकी टीम ने ही राजस्थान के हिंदू मलकोट के गांव पक्का टिब्बी की टहनी में एनकाउंटर कर दिया था। ठीक एक साल बाद जीरकपुर के पीर मुछल्ला के महालक्ष्मी अपार्टमेंट की तीसरी मंजिल में एक फ्लैट में छिपे गैंगस्टर लॉरेंस बिश्नोई के शार्प शूटर अंकित भादू को डीएसपी बराड़ व उनकी टीम ने ही दो घंटे के ऑपरेशन में ढेर कर दिया। वहीं दो गैंगस्टरों को गिरफ्तार किया था। पंजाब के विक्रम बराड़ को एनकाउंटर स्पेशलिस्ट के तौर पर जाना जाता है। बराड़ ने समाचार पत्र से साझा की एनकाउंटर के दौरान आई चुनौतियां। इन एनकाउंटर के बाद इनको काफ़ी धमकियां भी मिली हैं, ये बात इन्होंने खुद स्वीकार की है। अंकित भादू के एनकाउंटर के बारे में बताया कि अंकित भादू शहरी एरिया में था तो उससे ज़्यादा आसपास के लोगों का ज़्यादा ध्यान रखना पड़ा ताकि किसी आम इंसान की जान खतरे में ना पड़े। क्या एनकाउंटर करना ज़रूरी होता है? इस सवाल पर उन्होंने बताया कि एनकाउंटर करके हमें कोई खुशी नहीं मिलती। हम पहले बदमाशों से सरेंडर की अपील करते हैं, परंतु गैंगस्टर की ओर से फायरिंग की शुरुआत करना, जैसे अंकित भादू ने बच्ची को ढाल बनाकर वहां से निकलने की कोशिश की। इस तरह की परिस्थितियों में पुलिस के पास भी आत्मरक्षा के लिए फायरिंग के अलावा विकल्प नहीं बचता। बच्ची को बंधक बनाने पर क्या महसूस हुआ? इस सवाल पर श्री बराड़ ने कहा कि गैंगस्टर अंकित भादू को एक बार नहीं बल्कि कई बार खुद को सरेंडर करने के लिए कहा था, परंतु वह छलांग लगाकर दूसरी मंजिल पर घर में घुसा और छः साल की बच्ची को गन पॉइंट पर ढाल बना लिया था। उस समय अंकित भादू को गिरफ्तार या एनकाउंटर करने से ज़्यादा बच्ची की जान को बचाना अहम हो गया था, परंतु टीम के कोऑर्डिनेशन के चलते हम बच्ची को बचा पाए और गैंगस्टरों पर कार्यवाही भी हो गई। क्या आपको पंजाब का एनकाउंटर स्पेशलिस्ट कह सकते हैं? पंजाब में और कितने गैंगस्टर रह गए हैं? इस बारे में डीएसपी विक्रम बराड़ ने कहा कि ए कैटेगरी के सात गैंगस्टर बाकी हैं, जबकि बी कैटेगरी के गैंगस्टरों का काफ़ी हद तक सफाया हो चुका है। उन्होंने कहा कि मैं मीडिया के जरिए इन गैंगस्टरों को अपील करना चाहूँगा कि वह जल्द से जल्द सरेंडर कर दें, क्योंकि उनके कारण पंजाब का माहौल खराब हो रहा है, नहीं तो कार्रवाई के लिए तैयार रहें।
ताज़ा तरीन खबरों के लिए Fighter News को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि नई news अपडेट होते ही आपके फ़ोन की घंटी बज जाए।
Once again.